Welcome to OnlyIAS। स्वागत है आप सभी लोगों का current affairs revision for prelims 2021 में। Environment के current affairs के रिवीजन का ये हमारा 12वां लेक्चर है। आज के इस सेशन में हम अगस्त महीने के Environment के current affairs को रिवाइज करेंगे।
इस सेशन का फर्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल
Pangolin के बारे में है। कॉन्टेक्स्ट क्या है? अभी हाल ही में एक Pangolin को स्पॉट किया गया था जो बेलोपुर एरिया है नोएडा का, वहां पर पुलिस ने उसे रेस्क्यू किया और उसके बाद उसे हैंडओवर कर दिया गया फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को। तो ये तो पूरा कॉन्टेक्स्ट था। बात करते हैं Pangolin के बारे में। Pangolin एक प्रकार का मैमल होता है जिसकी बॉडी के ऊपर कई सारे स्केल्स यानी कि परतें होती हैं। आप इस इमेज में देख सकते हैं। इसीलिए इसे स्केली एंटीटर कहा जाता है। ये चींटियों को खाया करता है, इसलिए इसके ये एक elongated armour plated insectivore mammal है। इसके पूरी बॉडी पर जो स्केल्स होती हैं वो उसे एक कवचनुमा आकृति दे देती हैं। ये इंसेक्ट को खाया करता है, इसीलिए इसे इंसेक्टिवोर कह दिया जाता है। ये जो स्केल्स इसके पास हैं, इसका इस्तेमाल ये एक आर्मर की तरह करता है, एक कवच की तरह करता है खुद को डिफेंड करने के लिए। किससे? प्रीडेटर्स से, जो भी जानवर इसके ऊपर हमला करते हैं। जब भी कोई जानवर Pangolin के ऊपर हमला करता है तो ये पूरी बॉडी को रोल कर लेता है और रोल करके एक बॉल नुमा आकृति बना लेता है जिसके चारों ओर ये स्केल्स होती हैं। इसके बाद उस प्रीडेटर के लिए बहुत मुश्किल होता है कि वो इसे अटैक कर सके, लेकिन एक प्रीडेटर है जिससे Pangolin नहीं बच सकता। आप समझ गए होंगे वो कौन है। ऑब्वियसली वो है इंसान। इंसानों से ये Pangolin नहीं बच पाता। मिलियंस के नंबर में इन्हें जान से मार दिया जाता है। इनके मारे जाने का एक महत्वपूर्ण कारण इनके वही स्केल्स होते हैं जिसका इस्तेमाल ये बाकी प्रीडेटर्स से बचने के लिए करता है। आयरनी है ना? क्यों मारा जाता है? देखिए, कई सारी ट्रेडिशनल मेडिसिन्स में जो ये स्केल्स हैं इनका इस्तेमाल किया जाता है और ऐसा माना जाता है कि कई सारी बीमारियां इस स्केल के इस्तेमाल से खत्म हो जाती हैं। हालांकि इसका कोई साइंटिफिक बैकग्राउंड नहीं है। एक और बात आपको बताता हूं, जो Pangolin के स्केल्स होते हैं वो एक्चुअली में केराटिन से बने होते हैं। It is a kind of protein. ये वही प्रोटीन है जो हमारे नेल्स को भी बनाता है, इंसानों के नाखूनों को। तो फिर हम अपने नाखूनों को ही उखाड़ कर क्यों नहीं इलाज कर लेते? लेकिन हम ऐसा क्यों करेंगे? क्योंकि उससे तो हमें पेन होगा। Pangolin को मारने में हमारा तो कुछ नहीं जाता, इसलिए Pangolin को मार दिया जाता है। ये एक सैड ट्रुथ है। जो Pangolin के लंबे क्लॉज होते हैं वो मदद करते हैं उनको जमीन खोदने में। चूंकि ये टर्माइट्स को भी खाते हैं, तो जमीन को जब ये खोदते हैं तो इन्हें टर्माइट्स मिल जाते हैं जिसे खा लेते हैं ये। यही इनका स्टेपल फूड यानी कि एक मुख्य भोजन होता है। तो डाइट में ये चींटियों को भी खाते हैं, टर्माइट्स को भी खाते हैं, कोई लार्वा मिल गया तो उसे भी खाते हैं। 8 स्पीसीज Pangolins की पाई जाती हैं दो कॉन्टिनेंट पर, एशिया और अफ्रीका में।
इंडियन Pangolin और चाइनीज Pangolin ये दो हैं जो इंडिया में पाए जाते हैं। जो इंडियन Pangolin है वो आपको पूरे देश में मिल जाएगा, हिमालय के साउथ में, नॉर्थ ईस्टर्न रीजन को छोड़ के, जबकि चाइनीज Pangolin आपको मेजरली नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में ही मिलता है। अब यहाँ पर प्रोटेक्शन स्टेटस की बात करें तो शेड्यूल 1 में है ये wild life protection act of 1972 के, अपेंडिक्स 1 में है साइट्स के। साइट्स का फुल फॉर्म होता है convention on international trade in endangered species. व्यापार को रोकने की कोशिश की जाती है ताकि जीवों को ना मारा जाए। आईयूसीएन की रेड लिस्ट में ये है इंडेंजर्ड, हम बात कर रहे हैं इंडियन Pangolin की। Chinese pangolin wild life protection act of 1972 के शेड्यूल 1 में है और ये है क्रिटिकली इंडेंजर्ड आईयूसीएन की रेड लिस्ट में। तो ये आप जानते रहिएगा कि दोनों के स्टेटस में अंतर है, इंडियन Pangolin इंडेंजर्ड है और चाइनीज Pangolin क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल Ashwagandha के बारे में है। ये बहुत अनयूजुअल होगा कि कोविड के इतने बड़े टाइम ड्यूरेशन के दौरान आपने इस शब्द को ना सुना हो। मिनिस्ट्री ऑफ आयुष ने एक कोलैबोरेशन किया है यूके का, जो London school of hygiene and tropical medicine है उसके साथ, जिसमें ये स्टडी को कंडक्ट करेंगे Ashwagandha के ऊपर कि क्या ये कोविड नाइन्टीन की रिकवरी में बेनिफिशियल है। वैसे मैसिव स्केल पर इसका इस्तेमाल किया गया कोविड नाइन्टीन की रिकवरी के लिए। ट्रेडिशनली ये प्रूवन था कि ये इम्यूनिटी को बूस्ट करता है और बॉडी को ताकत देता है, मजबूत बनाता है कई प्रकार के स्ट्रेस को दूर करने को लेकर। Ashwagandha का साइंटिफिक नेम है विथेनिया सोमनिफेरा। इसे इंडियन विंटर चेरी के नाम से भी पुकारा जाता है because इसमें एक फ्रूट आता है जो चेरी की तरह ही होता है, लेकिन जो इसके काम का हिस्सा होता है पौधे का वो होती हैं इसकी रूट्स यानी कि जड़ें। ट्रेडिशनल इंडियन हर्ब्स में इसका इस्तेमाल एनर्जी को बूस्ट करने के लिए, स्ट्रेस को कम करने के लिए और इम्यून सिस्टम को मजबूत करने के लिए काफी लंबे समय से किया जाता रहा है। इसे एडाप्टोजन के रूप में क्लासिफाई किया जाता है। इसका मतलब ये है कि ये बॉडी में स्ट्रेस को मैनेज करने की क्षमता रखता है। काफी लंबे समय से इसका इस्तेमाल होता आ रहा है, क्योंकि जो जो दिक्कतें ये क्योर करने में कैपेबल है वो सारी प्रॉब्लम्स हमें कोविड नाइन्टीन में देखने को मिलती हैं, इसीलिए मैसिव स्केल पर इसका इस्तेमाल उसमें भी रिकवरी के लिए किया गया। Ashwagandha को वाइडली जो ड्राई पार्ट है सब ट्रॉपिकल रीजन का इंडिया में, वहां पर उगाया जाता है, जैसे कि राजस्थान, पंजाब, हरियाणा या उत्तर प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश के कुछ हिस्से। ये इंडिया के ऐसे रीजन्स हैं जहां पर Ashwagandha उगाया जाता है। इसे देखिए बहुत ज्यादा बारिश की आवश्यकता नहीं होती है, ड्रॉट टॉलरेंट क्रॉप है। 60 से 75 सेंटीमीटर रेनफॉल हो गई, that will be enough. Temperature 20 degree Celsius से 35 डिग्री सेल्सियस के बीच हो तो ये काफी सूटेबल होता है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल Sultanpur और भिंडावास वेटलैंड के बारे में है। ये दोनों ही वेटलैंड हरियाणा से बिलोंग करते हैं, Sultanpur नेशनल पार्क और भिंडावास वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। दोनों को अभी इंडिया की रामसार साइट की लिस्ट में इंक्लूड कर लिया गया है, जिसके बाद इंडिया में रामसार साइट्स की जो संख्या है वो 46 हो गई है।
देखिए, इन्हीं में से कुछ को Ramsar site of international importance declare कर दिया जाता है, तो फिर उनके लिए ग्लोबल फंडिंग वगैरह आने लगती है। बिफोर दैट इंडिया खुद से भी रामसार साइट्स वेटलैंड के लिए डिक्लेयर करता है। Sultanpur नेशनल पार्क की बात करें तो ये हरियाणा के गुड़गांव, जिसे आज आप गुरुग्राम नाम से पुकारते हैं, वहां पर सिचुएटेड है। पार्क 553 एकड़ में फैला हुआ है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट वेटलैंड है जहां पर कई सारे रिच प्लांट्स और एनिमल लाइफ आपको मिलेगी। 220 रेसिडेंट, विंटर माइग्रेटरी और लोकल माइग्रेटरी वाटर बर्ड्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगी, जो अपने लाइफ के बहुत ही क्रिटिकल स्टेज पर यहाँ पर आकर जीवन यापन करते हैं। अगर हम मिंडावास वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की बात करें तो ये हरियाणा के झज्जर डिस्ट्रिक्ट में सिचुएटेड है। 2009 में इसे बर्ड सेंचुरी डिक्लेयर किया गया था। It is a kind of ecological corridor. यहां से साहिबी रिवर गुजरती है, जो अरावली पर्वत को, ये जो पहाड़ियां हैं राजस्थान में, उनको क्रॉस करते हुए यमुना तक जाती है। जो सेंचुरी है ये काफ़ी बढ़िया हैबिटेट है एनिमल्स और प्लांट्स के लिए। 265 बर्ड्स की स्पीसीज यहाँ पे रिपोर्ट की जाती हैं। 30,000 माइग्रेटरी बर्ड्स जो 250 स्पीसीज से बिलोंग करती हैं वो थ्रू आउट द ईयर यहाँ पर आती हैं। देखिए, जो वेटलैंड्स वगैरह हैं इनसे यूपीएससी पहले भी प्रश्न पूछ चुकी है, तो आपको ऐसे प्रश्नों के लिए तैयार रहना चाहिए। 2014 में यूपीएससी ने यह प्रश्न पूछा था, वेटलैंड कौन सी रिवर के कन्फ्लुएंस पे है, आपको मैच करना था सही है कि गलत है। हरिके वेटलैंड ब्यास और सतलुज के कन्फ्लुएंस पे, केवलादेव घाना नेशनल पार्क बानस और बनास और चंबल के कन्फ्लुएंस पे, कोलेरू लेक मूसी और कृष्णा के कन्फ्लुएंस पे। बताना था कौन सा सही है कौन सा नहीं। नेक्स्ट आर्टिकल सेंसस 2021 के बारे में है। 2011 में लास्ट सेंसस हुआ था ना, तो अगला कब होना था? ये हर 10 साल पे होता है, तो 2021 में होना चाहिए था, लेकिन अभी इसको होम मिनिस्ट्री ने पोस्टपोन कर दिया है। कारण आप समझ गए होंगे, इतना कोई रॉकेट साइंस नहीं है कि आपको मेहनत करनी पड़े बताने के लिए। कोविड की सिचुएशन है, हमारे पास सेंसस से भी ज़्यादा ज़रूरी काम है, इसलिए इसे टाल दिया गया है। सेंसस होता क्या है? सेंसस के जरिए जो जनगणना हम करते हैं उसमें हमें काफ़ी कुछ जानकारी मिल जाती है, जैसे पॉपुलेशन कितनी है, उसका डिस्ट्रीब्यूशन कैसे है, सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन कैसी है जो लोग इंडिया में रिसाइड कर रहे हैं, डेमोग्राफिक बैलेंस कैसा है, और भी कई सारे कैरेक्टरिस्टिक जो कंट्री की पॉपुलेशन है उसकी जानकारी हमें मिलती है। सेंसस को for the first time start किया गया था ब्रिटिश वायसराय लॉर्ड मायो के द्वारा 1872 में। इसकी मदद से वो पॉलिसीज और प्रोग्राम्स तैयार करते थे वेरियस कम्युनिटीज के लिए। पहला जो सिंक्रोनस सेंसस था, मतलब सिस्टमैटिक सेंसस, वो 1881 में हुआ। उसके बाद से लगातार हर 10 साल पे सेंसस होते रहे हैं। इन्हें कंडक्ट किया जाता है right now office of registrar general of and census commissioner, जो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के तहत काम करते हैं। काफी क्रेडिबल सोर्स होता है ये देश की जानकारी के लिए। इसमें हमें बहुत कुछ जानने को मिलता है, like demography, economic activity, literacy, education, housing and household amenities, urbanisation, fertility, mortality, schedule caste, schedule tribe, language, बहुत कुछ जानकारी मिलती है सेंसस से हमें।
हिस्टोरिकली भी सेंसस होता रहा है। ऋग्वेद, वहां पे some kind of population count की बात की गई है। 800 से 600 बीसी के बीच में ऐसा जिक्र मिलता है कि जनगणना की जाती थी, थोड़ा बहुत काउंटिंग की जाती थी। कौटिल्य जी का जो अर्थशास्त्र है, जो थर्ड सेंचुरी बीसी के आसपास का है, वहां पर भी पॉपुलेशन स्टैटिस्टिक्स के कलेक्शन की बात कही गई है, स्टेट पॉलिसी के एक मेजर के रूप में, ताकि आप टैक्सेशन वगैरह अच्छे से इंपोज कर सकें। मुगल राजा थे अकबर, उनकी एक एडमिनिस्ट्रेटिव रिपोर्ट है काइंड ऑफ आईन अकबरी, उसमें भी, भी वहां की जो पॉपुलेशन है उसका एक कॉम्प्रिहेंसिव डेटा मिलता है। इससे ही अंदाजा लग जाता है कि एंशिएंट और मेडवल इंडिया में सेंसस का प्रचलन रहा है, ऐसा नहीं कि ये कोई बहुत मॉडर्न कॉन्सेप्ट है। हमारा next article Kaziranga national park के बारे में है। ये पहला नेशनल पार्क बन गया है इंडिया का जहां पर सैटेलाइट फोन्स का इस्तेमाल किया जाएगा। देखिए, नेशनल पार्क वगैरह का एरिया काफी रिमोट होता है, वहां पर मोबाइल फोन के नेटवर्क्स अच्छे से वर्क नहीं करते। सैटेलाइट फोन्स अगर यूज हो रहे हैं तो कम्युनिकेशन काफी बेहतर हो जाएगा। काजीरंगा नेशनल पार्क आसाम के दो डिस्ट्रिक्ट्स में आपको मिलेगा, गोलाघाट डिस्ट्रिक्ट और नागांव डिस्ट्रिक्ट। थोड़ा थोड़ा हिस्सा इसमें आता है। यह आसाम का सबसे पुराना पार्क है, 430 स्क्वायर किलोमीटर का एरिया कवर करता है। ब्रह्मपुत्रा नदी आपको इस नेशनल पार्क के नॉर्थ में और करबी आंगलोंग हिल्स इसके साउथ में मिलेंगी। नेशनल हाईवे 37 इस पार्क से होकर गुजरता है। वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है, फेमस है great Indian one horned rhinos के लिए। 1974 में इसे नेशनल पार्क डिक्लेयर किया गया था। इंपॉर्टेंट बर्ड एरिया भी है। कौन कहता है ऐसा? बर्ड लाइफ इंटरनेशनल के अकॉर्डिंग। बेनिफिट्स की बात करें, अगर आप सैटेलाइट फोन वहां पे यूज कर रहे हैं तो जो फॉरेस्ट पर्सोनल है वो पोचर्स को अच्छे से हैंडल कर पाएंगे, उन्हें जानकारी मिलेगी तो आपस में अच्छे से कम्युनिकेट कर लेंगे, ऑपरेशन चला सकते हैं। फ्लड वगैरह की इमरजेंसी आ गई, उस दौरान भी सैटेलाइट फोन्स काफी काम आ जाएंगे। और कई बार अगर कोई डाक बंगला है जंगल के किनारे, वहां पे भूत भूत आ गया, तब भी आप सैटेलाइट फोन से जानकारी दे सकते हो कि हम खतरे में हैं, हमें रेस्क्यू कर लो। खैर, ऐसा होता नहीं है। बीएसएनएल ये सर्विस दे रहा है, Bharat Sanchar Nigam limited. Public satellite phones का इस्तेमाल इंडिया में नहीं करती। ठीक है, चलिए ये तो बात हो गई काजीरंगा नेशनल पार्क के बारे में। नेशनल पार्क वगैरह पे क्वेश्चन यूपीएससी पूछती है, आपको पता होगा। वैसे 2017 में देखिए क्वेश्चन पूछा था उन्होंने कि ट्रांसलोकेट किया जा रहा है कुछ लायंस को उनके नेचुरल हैबिटेट से गुजरात में किस जगह पे। आपके पास चार ऑप्शंस थे, Corbett national park, Kuno Palpur wildlife sanctuary, Mudumalai wildlife sanctuary और सरिस्का नेशनल पार्क। तो गुजरात से इन्हें किस जगह पे ले जाया जा रहा था? सही जवाब था B, Kuno Palpur wildlife sanctuary. तो ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं, मतलब ये टॉपिक्स बहुत रेलेवेंट हैं। आर्टिकल ऑयल स्पिल को क्लियर करने के लिए कुछ बैक्टीरियाज के इस्तेमाल के संबंध में की गई एक नई स्टडी के बारे में है। एक्चुअली में देखिए, समंदर में कई बार ऑयल के टैंकर्स बाई एक्सीडेंट लीक कर जाते हैं और बहुत सारा ऑयल समंदर में बह जाता है। वो पानी के ऊपर रुका रहता है, उसका कुछ हिस्सा समंदर की तली में भी बैठ जाता है। इससे जो एक्वेटिक Environment है वो पूरी तरीके से खराब हो जाता है। कई सारे जानवर इसमें मारे जाते हैं, कई सारे जो सी एनिमल्स हैं वो मारे जाते हैं। इस संबंध में देखिए, जब ऑयल स्पिल होता है तो बायो रेमिडिएशन के माध्यम से इसे क्लियर करने की कोशिश की जाती है। कई सारे बैक्टीरियाज का इस्तेमाल किया जाता है जो इस ऑयल को डिग्रेड कर देते हैं, तोड़ देते हैं और खत्म कर देते हैं। ये जो रिसर्च है इसमें ऐसी ही एक सिचुएशन क्रिएट करके जो कैनेडियन आर्कटिक रीजन है, वहां का जो कोल्ड सी वाटर है, वहां पर अगर ऐसी कोई घटना घटित होती है तो किन बैक्टीरियाज का इस्तेमाल करके ऑयल स्पिल को काउंटर किया जा सकता है, उस पर स्टडी की गई। फर्दर ये भी पाया गया कि समंदर की तली में कुछ बैक्टीरियाज पाए जाते हैं। अगर हम उन्हें कुछ न्यूट्रिएंट देकर स्टिमुलेट कर दें, एक्टिव कर दें, उत्तेजित कर दें, तो वो सी बेड में जमे हुए ऑयल स्पिल के पार्ट को भी खत्म कर सकते हैं। यही इस रिसर्च में निकल कर आया। साइंटिस्ट ने इस रिसर्च में बायो रेमिडिएशन के दौरान, बायो रेमिडिएशन वही प्रक्रिया है जिसमें बैक्टीरियाज का इस्तेमाल ऑयल को डिग्रेड करने के लिए किया जाता है। कई तरीके के बैक्टीरियाज इस रिसर्च में इस्तेमाल किए गए, जैसे पैरापरल्यूसिडिबाका, साइक्लोक्लास्टिकस, ऑयलिस्पिरा, थैलासोलेटस या झोंगसानिया। इसके अलावा कई और भी बैक्टीरियाज इसमें इस्तेमाल किए गए। नाम थोड़े टफ हैं, I don't know याद रहेगा कि नहीं। देखिए, कुछ फ्रैक्शन होता है जो लीक्ड फ्यूल का, वो सिंक कर जाता है बॉटम में और फ्लोर पे जाके सेटल डाउन हो जाता है। कुछ बेंथिक माइक्रोब्स होते हैं, मतलब वो माइक्रोब्स जो समंदर की तली में होते हैं उन्हें बेंथिक बोला जाता है, ओशन के डेप्थ में होते हैं। अगर हम उन्हें इफेक्टिवली इंसाइट कर पाएं तो उसका इस्तेमाल वहां पर प्रेजेंट पोल्यूटेंट्स को डिकम्पोज करने के लिए किया जा सकता है। ऑयल स्पिल आप नाम से समझ रहे होंगे, अनकंट्रोल्ड रिलीज होता है क्रूड ऑयल का, गैसोलीन का, फ्यूल का या किसी भी अन्य ऑयल बाई प्रोडक्ट का। वैसे तो देखिए ऑयल स्पिल जमीन, हवा और पानी तीनों को ही पोल्यूट कर सकता है, लेकिन मेजर पोल्यूशन ये फैलाता है पानी में। कॉज कई सारे हो सकते हैं, कई बार एनवायरमेंटल डैमेज आ जाता है, कोई ऐसी एक्टिविटी समंदर में हो गई जिससे एक्सीडेंट हो गया, या फिर पेट्रोलियम एक्सप्लोरेशन के दौरान लीक हो जाता है, जो कॉन्टिनेंटल शेल्फ्स होते हैं वहां पर एक्सप्लोरेशन किया जाता है। कई बार ट्रांसपोर्ट के दौरान जो वेसल्स होते हैं उनसे ऑयल बह जाता है। तो ये कई सारे कारण हैं ऑयल स्पिल के जिनसे काफी नुकसान होता है। हमारा next article world elephant day के बारे में है। 12 अगस्त को ऑब्जर्व किया जाता है। You news में इसलिए रहा because इसी दिन यूनियन मिनिस्टर ऑफ Environment ने यह कहा कि जो पॉपुलेशन एस्टिमेशन प्रोटोकॉल है उसमें कुछ बदलाव किए जाएंगे। जो बदलाव किए गए उन्हें पब्लिक किया गया और यह कहा गया कि अब जो पॉपुलेशन एस्टिमेशन किया जाएगा वो एक कॉमन पॉपुलेशन एस्टिमेशन होगा। कॉमन का क्या मतलब है, you will get to know. नए प्रोटोकॉल के मुताबिक अब टाइगर्स और एलिफेंट्स का जो पॉपुलेशन काउंट होगा वो एक साथ किया जाएगा।
इसका कारण ये है, अभी तक देखिए दोनों का अलग अलग पॉपुलेशन काउंट किया जाता है। टाइगर्स को चार साल में एक बार काउंट किया जाता है और हाथियों को पांच साल में एक बार। समझने वाली बात यह है कि अगर हम दोनों की काउंटिंग एक साथ कर लें तो हमारा समय भी बचेगा और पैसा भी, क्योंकि 90% एरिया ऐसा है जहां पर एलिफेंट और टाइगर्स दोनों ही पाए जाते हैं। तो जो एडिशनल एरियाज हैं हमें केवल वहां पर ही अलग अलग एक्सरसाइज करनी होगी, बाकी जगहों पर एक साथ ही काम हो सकता है। एलिफेंट्स के बारे में अगर आप जानना चाहें तो आप इनको दो मेजर क्लासिफिकेशन में ले सकते हैं, एशियन एलिफेंट्स और अफ्रीकन एलिफेंट्स। एशियन एलिफेंट्स की तीन सब स्पीसीज हैं, those are Indian, Sumatran and Sri Lankan. Indian sub species सबसे ज्यादा पाई जाती है और कॉन्टिनेंट में, इंडियन कॉन्टिनेंट में इनको बड़ी मात्रा में एस्टिमेट किया जाता है। ग्लोबल पॉपुलेशन एशियन एलिफेंट्स की बीस हजार से चालीस हजार है। आईयूसीएन की रेड लिस्ट में ये इंडेंजर्ड है, wild life protection act of 1972 के शेड्यूल वन में है और साइट्स के अपेंडिक्स वन में। अगर बात अफ्रीकन एलिफेंट्स की करें तो इनकी दो सब स्पीसीज हैं, एक सवाना और दूसरा फॉरेस्ट एलिफेंट। इनकी संख्या दुनिया भर में लगभग चार लाख के आसपास है। 2020 के जुलाई में कई सारे एलिफेंट्स हंड्रेड्स के नंबर में मरे हुए पाए गए अफ्रीका का जो एक देश है बोत्सवाना, वहां पर। आईयूसीएन की रेड लिस्ट में अफ्रीकन सवाना एलिफेंट इंडेंजर्ड है, जबकि African forest elephants critically endangered है। ये साइट्स के अपेंडिक्स टू में है। हमारा next article dragon fly census 2021 के बारे में है। इस सेंसस का फोर्थ एडिशन स्टार्ट होगा दिल्ली एनसीआर में। इसे कंडक्ट किया जाता है कई सारी इंपॉर्टेंट एंटिटीज के द्वारा, इसलिए आपके लिए जानना जरूरी है। इसमें इन्वॉल्व होता है World Wide Fund for Nature यानी कि डब्ल्यू डब्ल्यू एफ इंडिया, जहां पर उनकी पार्टनरशिप होती है बॉम्बे नेचुरल History Society के साथ, यूनाइटेड नेशंस Environment प्रोग्राम यानी कि यूएनईपी के साथ और जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के साथ। कुछ और भी एंटिटीज इन्वॉल्व होती हैं, लेकिन चूंकि बहुत बड़ी बड़ी बॉडीज इन्वॉल्व हैं इस सेंसस में तो आपको जानना चाहिए। उद्देश्य ये है कि हम ड्रैगन फ्लाई की स्पीसीज के बारे में और उनके ओवरऑल इकोसिस्टम के बारे में लोगों को अवेयर करें। इसका कारण क्या है, ये इंपॉर्टेंट क्यों है? देखिए, जो ड्रैगन फ्लाई होती हैं, पहले तो इनका जो फर्स्ट सेंसस हुआ था वो 2018 में हुआ था। तभी पता चला कि दिल्ली एनसीआर के आसपास इनकी लगभग इक्यावन प्रजातियां पाई जाती हैं। ड्रैगन फ्लाई एक्चुअली में काइंड ऑफ बायो इंडिकेटर होता है। ये उस एरिया की इकोलॉजिकल हेल्थ को बताता है। अगर इनकी संख्या कम है तो मतलब इकोलॉजिकल इंबैलेंस चल रहा है। ये काइंड ऑफ इंसेक्ट है जो ऑर्डर ओडोनाटा से बिलोंग करता है। ये यूजुअली जो फ्रेश वाटर हैबिटेट है वहीं पर आसपास मिलेंगे आपको। जब बारिश होने वाली होती है, बादल आ जाते हैं, तो कई बार ये खूब बड़ी संख्या में घूमने लगते हैं। ये मॉस्किटोज और बाकी के इंसेक्ट को खाते हैं।
ऐसे इंसेक्ट जो कई तरीके की बीमारियां जैसे मलेरिया और डेंगू फैलाते हैं, तो इसलिए भी ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। बायो इंडिकेटर का मतलब क्या होता है? बायो इंडिकेटर कोई भी हो सकता है, प्लांट, प्लैंकटन, एनिमल्स, माइक्रोब्स, जिनके जरिए हम नेचुरल इकोसिस्टम की हेल्थ को एसेस करने की कोशिश करते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे लाइकिन्स एयर क्वालिटी के बढ़िया बायो इंडिकेटर होते हैं। अगर लाइकिन्स की संख्या कम है या खराब स्थिति में है तो मतलब एयर क्वालिटी खराब है। फ्रॉग्स ये बहुत जल्दी प्रभावित हो जाते हैं अगर उनके हैबिटेट में कोई भी बदलाव किया जाए तो। तो फ्रेश वाटर और टेरेस्ट्रियल हैबिटेट की जानकारी देने के लिए फ्रॉग्स अच्छे इंडिकेटर होते हैं। एल्गल ब्लूम को कई बार पॉन्ड्स, लेक्स या रिवर्स के इकोसिस्टम को अंडरस्टैंड करने के लिए इंडिकेटर की तरह इस्तेमाल किया जाता है। एल्गल ब्लूम या एल्गी ब्लूम हुआ मतलब वहां पर पानी में पोल्यूशन ज्यादा हुआ है, जिसकी वजह से नाइट्रेट और फॉस्फेट्स की संख्या या मात्रा बढ़ गई है। ये तो बात हुई इस सेंसस के बारे में और बायो इंडिकेटर्स के बारे में। आर्टिकल ग्रेट हॉर्नबिल के बारे में है। अभी एक आर्टिकल इस पर पब्लिश हुआ था जहां पर जो राइटर हैं वो ये कहना चाह रही थी कि जो अरुणाचल प्रदेश में रिसाइड करने वाले हॉर्नबिल, जो कि एक प्रकार का पक्षी होता है, वो काफ़ी इंस्पायरिंग है। फॉरेस्ट गार्ड से लेकर ट्राइब्स तक इस पक्षी को भी प्रोटेक्ट करते हैं और नेचर को भी। इसी संबंध में ये आर्टिकल आया था, तो हॉर्नबिल पर हम चर्चा कर लेते हैं। अगर हम ग्रेट हॉर्नबिल की बात करें तो हॉर्नबिल फैमिली के ये one of the largest members में से एक काउंट किया जाता है। ये इंडियन सब कॉन्टिनेंट में पाए जाते हैं, साउथ ईस्ट एशिया में पाए जाते हैं, ये आपको वेस्टर्न घाट में भी मिल जाएंगे। देखिए, इस पक्षी का एक बहुत ही प्रोमिनेंट फीचर होता है, इसके बीक के ऊपर पाया जाने वाला एक कैस्क। ये ब्राइट येलो और ब्लैक कलर का होता है, एक हार्ड स्ट्रक्चर होता है। आप यहाँ पर देख सकते हो, एक बार मैं इसे इरेज कर देता हूँ। ओके, ये आप देख सकते हो, ये इसका कैस्क है। ये कई सारे पक्षियों के सिर पे पाया जाता है। हॉर्नबिल फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है नागालैंड में। वहां पर इस पक्षी को बहुत ही ज़्यादा पवित्र माना जाता है, पूजा की जाती है जो नागा ट्राइब के लोग हैं स्पेसिफिकली उनके द्वारा। ये कल्चरल सिंबल भी है। अगर आप बात अरुणाचल प्रदेश की करें तो वहाँ पर जो नीशी कम्युनिटी के लोग हैं वो काफ़ी ज़्यादा महत्व देते हैं ग्रेट हॉर्नबिल को। ये अरुणाचल प्रदेश और केरला का स्टेट बर्ड है। कंजर्वेशन स्टेटस की बात करें तो आईयूसीएन की लिस्ट में ये वल्नरेबल है। Indian wild life protection act of 1972 के शेड्यूल 1 में है। इनको यूजुअली इनके केस के लिए जान से मार दिया जाता है, जो बीक के ऊपर का हिस्सा होता है, कई बार इनके पंखों के लिए भी। इन्हें इनके मीट और इनके शरीर के कई सारे अन्य हिस्सों की मेडिसिनल वैल्यू के नाम पर मार दिया जाता है। ये इनकी संख्या के कम होने का एक बहुत ही महत्वपूर्ण कारण है। ऐसे पक्षियों पर अक्सर प्रश्न पूछे जाते हैं, आपको इसके लिए तैयार रहना होगा। एग्जाम्पल के तौर पर 2016 में यूपीएससी Prelims में यह प्रश्न पूछा गया था कि भारत के किस किस हिस्से में आपको नेचुरल हैबिटेट में ग्रेट इंडियन हॉर्नबिल मिल जाएंगे। आपके पास चार ऑप्शंस थे, इसमें सही जवाब डी है, ये आपको वेस्टर्न घाट में मिल जाएंगे। हमारा next article plastic waste management amendment rule 2021 के बारे में है। Ministry of environment forest and climate change ने अभी इन रूल्स को नोटिफाई किया है। ये 2016 के जो रूल्स हैं उनको अमेंड करेंगे। एक इंपॉर्टेंट बात कही गई है जो काफी ज्यादा न्यूज भी बना रही है। इस रूल के तहत manufacturing, import, stocking, distribution, sale और यूज सिंगल यूज प्लास्टिक का पूरी तरीके से प्रोहिबिट कर दिया जाएगा फर्स्ट ऑफ जुलाई 2022 के बाद। सिंगल यूज प्लास्टिक जो पानी की बॉटल होती है, स्ट्रॉ होता है, आप उसे एक बार यूज करके फेंक देते हो, फिर उसका कोई काम नहीं है, वो सिंगल यूज प्लास्टिक है। घर में आप बाल्टी यूज करते हो प्लास्टिक की, वो सिंगल यूज प्लास्टिक नहीं है, आप उसका कई बार इस्तेमाल करते हो। तो यहां पर जो बैन लगाने की बात की जा रही है that is of single use plastic. ये ऐसी कम्युनिटीज पर इस्तेमाल नहीं होगा, चाहे वो सिंगल यूज ही क्यों ना हो, जो कंपोस्टेबल प्लास्टिक से बने हो। कंपोस्टेबल प्लास्टिक देखिए रिन्यूएबल मटेरियल से बनाया जाता है, लाइक कॉर्न एंड पोटैटो, वो डिग्रेड हो जाता है, तो उससे हमें दिक्कत नहीं है। हमें उस प्लास्टिक से दिक्कत है जो हम एक ही बार यूज करते हैं, वो डिग्रेड नहीं होता और बहुत ही ज्यादा नुकसान पहुंचाता है। देखिए प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट रूल्स 2016 आए थे, इसमें प्रोहिबिट कर दिया गया था manufacturing, import, stocking, distribution, sale और यूज कैरी बैग्स को। आप सोचेंगे कि कैरी बैग्स तो हम अभी भी इस्तेमाल करते हैं, प्लास्टिक के कैरी बैग्स। नहीं, सारे नहीं, वो कैरी बैग्स बैन कर दिए गए थे जिनकी मोटाई, थिकनेस 50 माइक्रोन से कम हो, मतलब 50 माइक्रोन से अधिक थिकनेस वाले प्लास्टिक बैग्स अभी यूज हो रहे हैं, उससे कम वाले नहीं। हम इनकी मोटाई को और बढ़ाने का प्लान कर रहे हैं। 30 सितंबर 2021 के बाद जो मोटाई होगी प्लास्टिक बैग्स की उसे कम से कम 75 माइक्रोन रखना होगा और 31 दिसंबर 2022 के बाद इन्हें बढ़ाकर 120 माइक्रोन करना होगा। अब ऐसा करके हमें क्या मजा आएगा? देखिए, बात मजे की नहीं है, बात यह है कि अगर प्लास्टिक मोटा हो तो रिसाइकिल करना आसान होता है, उसे कलेक्ट करना आसान होता है, उसका थोड़ा वेट होता है तो जो रैक पिकर्स होते हैं वो भी उसमें इंटरेस्ट लेते हैं, नहीं तो वो छोड़ देते हैं, वो प्लास्टिक बैग नहीं उठाते, इसलिए ऐसा किया जा रहा है। इंप्लीमेंटिंग एजेंसी होगी central pollution control board central level पे और स्टेट के लेवल पे स्टेट पोल्यूशन बॉडीज। अगर कोई बैन को वायलेट करता है, फॉलो नहीं करता, तो पेनल्टी वगैरह के जो प्रावधान एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट ऑफ 1986 में किए गए हैं वो एप्लीकेबल होंगे। हमारा next article greater adjutant stork के बारे में है, इसे आप गरुड़ भी कह सकते हैं। बिहार ने डिसाइड किया है कि वो इन पर एक जीपीएस ट्रैकर लगाएंगे ताकि इनके मूवमेंट को मॉनिटर करके इन्हें कंजर्व किया जा सके। ये मेनली साउथ और साउथ ईस्ट एशिया में पाए जाते हैं और कुछ मोस्ट थ्रीटेंड स्टॉक की स्पीसीज में से एक है। इनके तीन ब्रीडिंग ग्राउंड्स हैं, एक तो कंबोडिया में है, दो भारत में है। भारत में इनका ब्रीडिंग ग्राउंड आसाम और बिहार है, तो बिहार की सरकार प्रयास कर रही है इनको कंजर्व करने के लिए, जो कि बहुत अच्छी बात है। ये आईयूसीएन की रेड लिस्ट में इंडेंजर्ड है, wild life protection act of 1972 के शेड्यूल 4 में है। सिग्निफिकेंस की बात करें तो भगवान विष्णु से जुड़ा हुआ ये एक रिलीजियस आइकॉन भी है। सिमिलरली ये इसके अतिरिक्त ये फार्मर्स को भी हेल्प करता है, ये रैट्स को और बाकी फार्म पेस्ट को मार देता है।
काफी थ्रेट है इनको। इनकी संख्या पूरी दुनिया में अप्रॉक्सीमेटली 800 से 1200 के बीच है, लगातार कम हो रही है बिकॉज ये कई सारी चीजें खाते वक्त प्लास्टिक को खा जाते हैं जिससे इनकी मौत हो जाती है।
आर्टिकल स्लेंडर लॉरिस के बारे में है, जो डिस्ट्रिक्ट फॉरेस्ट ऑफिसर हैं करूर डिस्ट्रिक्ट के, जो कि तमिलनाडु में है। उन्होंने हाल ही में एक प्रपोजल सबमिट किया है ताकि एक स्पीसीज रिकवरी प्रोग्राम के माध्यम से हम जो इंडेंजर्ड स्लेंडर लॉरिस हैं उनकी पॉपुलेशन को प्रोटेक्ट और इंप्रूव कर सकें। बात करते हैं स्लेंडर लॉरिस एक नॉक्टर्नल एनिमल होता है जो कि रात में अपनी एक्टिविटीज करता है। ये पेड़ों पर रहना पसंद करता है, एक कैनोपी से दूसरी कैनोपी पर ट्रेवल करता रहता है, लेकिन बंदरों की तरह उछल कूद नहीं करता, बल्कि बड़े आहिस्ते से और सावधानी से वो एक पेड़ की डाली से दूसरे पेड़ की डाली पे जाता है। ये generally insects, reptiles, plant shoots और फ्रूट्स पर फीड करता है, मतलब उन्हें ही खाता है। स्लेंडर लॉरिस ये जीनस लॉरिस का जो एक जीनस होता है उससे बिलोंग करता है। ये जीनस इंडिया और श्रीलंका का नेटिव है, मतलब यहां पर पाया जाता है। एक समय था जब ये इंडिया के एक बहुत बड़े हिस्से में पाए जाते थे, लेकिन पोचिंग की वजह से आज इनकी संख्या काफी कम रह गई है। ये tropical rain forest, scrub forest, semi deciduous forest और स्वैम्प्स में रहना पसंद करते हैं। स्लेंडर लॉरिस की दो स्पीसीज पाई जाती हैं, इनमें एक तो है रेड स्लेंडर लॉरिस और दूसरा है ग्रे स्लेंडर लॉरिस। आईयूसीएन की रेड लिस्ट में ये इंडेंजर्ड है, wild life protection act of 1972 में शेड्यूल 1 में है और साइट्स के अपेंडिक्स 2 में। ऐसा माना जाता है कि ये जो एनिमल है इसके बॉडी पार्ट्स की मेडिसिनल प्रॉपर्टीज होती हैं। यही कारण है कि जीव को अक्सर पकड़ के जान से मार दिया जाता है या फिर बेच दिया जाता है। तो पोचिंग का एक महत्वपूर्ण कारण यह भी है, यद्यपि इस प्रकार के कोई साइंटिफिक एविडेंसेस नहीं है कि इस जीव के बॉडी पार्ट्स का कोई मेडिसिनल यूज किया जा सकता है, लेकिन कई बार काला जादू या अंधविश्वास वश भी इन्हें जान से मार देते हैं। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल नई रामसार साइट्स के बारे में है। अभी देखिए 4 रामसार साइट्स ऐड हुई हैं, टोटल नंबर 46 पहुंच चुका है, जिनमें से 2 हमने पहले भी डिस्कस किए थे, बाकी के 2 आज हम डिस्कस करेंगे। जो पहले हमने डिस्कस किए थे उन्हें भी मैंने यहाँ पे ऐड किया है। उसमें पहला है भिंडावास वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, इस पर हमारी बात हुई थी। ये हरियाणा का सबसे बड़ा वेटलैंड है, human made fresh water wetland है। यहाँ पे 250 पक्षियों की जो प्रजातियां हैं वो आती हैं, रेस्ट करती हैं और उनके लिए एक अच्छा प्लेस होता है ये। दूसरा है Sultanpur नेशनल पार्क, इस पर भी हमारी बात हुई थी। ये 220 स्पीसीज जो हैं रेसिडेंट और विंटर माइग्रेटरी बर्ड्स की, लोकल माइग्रेटरी वाटर बर्ड्स की, उनको वो अपनी लाइफ के क्रिटिकल स्टेज में आके यहाँ पे रुकती हैं। Sultanpur नेशनल पार्क में आपको क्रिटिकली इंडेंजर्ड सोशिएबल लैपविंग मिल जाएगा। इसके अलावा endangered Egyptian vulture, saker falcon, Pallas's fish eagle और ब्लैक बेलीड टर्न, ये सब यहाँ पे मिलेंगे। ये दो जिस पर अभी हमें बात करनी है, उनमें तीसरा मान लीजिए, चारों में अगर हम बात कर रहे हैं तो तीसरा है थोल लेक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी।
ये wild life sanctuary Central Asian flyway में आता है, मतलब सेंट्रल एशियन बर्ड्स जो एक अपना पूरा माइग्रेशन करती हैं उसके बीच में वो यहाँ पे आके रुकती हैं। इस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में आपको critically endangered white rumped vulture और सोशिएबल लैपविंग मिलेंगे। Vulnerable sarus crane, common pochard, lesser white fronted goose भी यहाँ मिल जाएंगे। चौथा है वाधवन वेटलैंड। ये जो वेटलैंड है ये माइग्रेटरी वाटर बर्ड्स के लिए एक बढ़िया सा ग्राउंड तैयार करता है उनके स्टे के लिए। सेंट्रल एशियन फ्लाईवे में ये भी आता है। यहाँ पर आपको इंडेंजर्ड पलास फिश ईगल मिल जाएगा। इसके अतिरिक्त वल्नरेबल कॉमन पोचार्ड और near threatened Dalmatian pelican, grey headed fish eagle और फरेगनस डक, ये सब प्रजातियां पक्षियों की यहां मिलती हैं। रामसार साइट डिक्लेयर की जा रही है तो इसका मतलब क्या है? देखिए, रामसार एक जगह है ईरान में, वहां पर एक इंटरनेशनल एग्रीमेंट हुआ था जिसे हम रामसार कन्वेंशन कहते हैं। 1971 में ये कन्वेंशन हुआ था, 1975 में इफेक्टिव हुआ। यूनाइटेड नेशंस की लगभग 90% जो कंट्रीज हैं वो इसका हिस्सा है। अब देखिए, हर देश इस कन्वेंशन के मुताबिक अपने यहाँ वेटलैंड को कंजर्व करने के लिए रामसार साइट डिक्लेयर करता है। इसका मतलब ये नहीं कि नेशनल लेवल पर उनको रिकॉग्नाइज किया जाएगा या फिर उनको प्रोटेक्शन दिया जाएगा, लेकिन अगर कोई ऐसी रामसार साइट है किसी कंट्री में जो वल्नरेबल हो चुकी है, जिसको नुकसान होने वाला है, तो इस कन्वेंशन के तहत उसे मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड में डाल दिया जाता है। मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड इस कन्वेंशन के तहत is a kind of register, जहां पर अगर कोई ऐसा वेटलैंड है जो इंटरनेशनल लेवल पे इंपॉर्टेंट है, उसके इकोलॉजिकल कैरेक्टर में या तो चेंज आ चुका है या आ रहा है या आ सकता है किसी टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट, पोल्यूशन या किसी अन्य ह्यूमन इंटरफेरेंस की वजह से, तो वो मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड में चला जाएगा। मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड में जाने के बाद फिर उस पर इंटरनेशनल अटेंशन आ जाता है और कंजर्वेशन के प्रयास किए जाते हैं। वर्तमान में भारत के दो वेटलैंड्स मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड में हैं। एक तो है केवलादेव नेशनल पार्क जो राजस्थान में है और दूसरा है लोकटक लेक जो मणिपुर में है। चिल्का लेक जो उड़ीसा में है, ये भी पहले मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड में हुआ करती थी, बाद में इसे हटा दिया गया बिकॉज ये इंप्रूव हो चुका है। इस संबंध में देखिए 2014 में एक प्रश्न पूछा गया था, अगर किसी वेटलैंड को इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस का डिक्लेयर कर दिया जाए अंडर मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड, तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है, यही ए आपका जवाब है कि इकोलॉजिकल कैरेक्टर में या तो चेंज हो चुका है या हो रहा है या फिर हो सकता है। तो ए इज द आंसर. हमारा नेक्स्ट आर्टिकल एक नई एल्गी की स्पीसीज के बारे में है। बॉटनिस्ट का एक समूह जो कि सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ पंजाब से बिलोंग करता था, भटिंडा, उन्होंने एक एल्गल स्पीसीज को डिस्कवर किया है अंडमान निकोबार आइलैंड से। ये बहुत ही ब्राइट ग्रीन एल्गी है जो एक अम्ब्रेला या मशरूम की तरह दिखता है। यहां पर देखिए इमेज में 20 से 40 मिलीमीटर इसका साइज मेजर किया गया है। इस नई एल्गल स्पीसीज को एक इमेजिनरी सी मरमेड के ऊपर नाम दिया गया है, एसिटाबुलारिया जल कन्याकई। जलकन्या इसमें आपको दिख रहा होगा, ये वो सी मरमेड हैं, कुछ ऐसे रिजेंबल करती हैं और उन्हीं के नाम पे इस एल्गी को नाम दे दिया गया है।
कैरेक्टरिस्टिक की बात करें तो देखिए इसमें आपको एक जाइजेंटिक बहुत बड़ा सेल मिलता है एक न्यूक्लियस के साथ। ये न्यूक्लियस एक रिजॉइड स्ट्रक्चर तैयार करता है। रिजॉइड स्ट्रक्चर एक्चुअली में प्लांट्स या फंगस में रूट की तरह स्ट्रक्चर होता है जो उसे किसी चट्टान वगैरह पे पकड़ बनाने में हेल्प करता है। इसकी मदद से ही ये एल्गी जो शैलो रॉक्स होती हैं उन पर अपनी पकड़ बनाता है। ये बहुत तेजी से बढ़ते हैं, हाई रीजनरेटिव होते हैं, हाईली रीजनरेटिव होते हैं। ठीक है, देखिए ये जो वेरियस स्पीसीज न्यूज में आती हैं इन पर यूपीएससी प्रश्न पूछा करती है। 2016 में Prelims से प्रश्न पूछा गया था कि बनाना की एक स्पीसीज, बनाना प्लांट की एक स्पीसीज जिसकी हाइट लगभग 11 मीटर्स के आसपास होती है, ऑरेंज कलर का फ्रूट पल्प होता है, ये कहाँ डिस्कवर किया गया है? और इसका सही जवाब था ए, अंडमान आइलैंड। ठीक है, तो ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं। ये स्पीसीज भी अंडमान में मिली है तो आपको पता होना चाहिए, ऐसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं आपसे। You must be prepare for that. हमारा next article ratification of Kigali amendment के बारे में है। 2016 में ये अमेंडमेंट किया गया था, अभी कैबिनेट ने इस अमेंडमेंट को रेटिफाई कर दिया है। मतलब हो तो ये पहले गया था, हमने अभी रेटिफाई किया है। किगाली अमेंडमेंट जो है उसने मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल को अमेंड किया था, जो कि ओजोन लेयर को डिप्लीट करने वाले सब्सटेंसेस से रिलेटेड है, जिसके तहत हमें हाइड्रोफ्लोरोकार्बन्स को फेज आउट करना है, धीमे धीमे खत्म करना है। देखिए ये तो समझ में आ गया कि ये अमेंडमेंट मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में है, बट ये मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल आया कैसे? देखिए नाइनटीन सेवेंटीज़ के दशक में हम ओजोन लेयर को लेकर काफी कंसर्न होने लगे। स्ट्रेटोस्फीयर में ओजोन गैस की एक पूरी लेयर है जो हमें सन के हार्मफुल अल्ट्रावायलेट रेज से बचाती है, वो डिप्लीट हो रही थी, जिसका नुकसान सभी को होता। तो सेवेंटीज़ के दशक में इस पर काफी बातचीत हुई। फाइनली 1985 में एक कन्वेंशन हुआ वियना में, वियना कन्वेंशन। वियना कन्वेंशन में ये बात की गई कि हम ओजोन लेयर को कैसे सिक्योर करेंगे, लेकिन कन्वेंशन में की गई बातें नॉर्मल होती हैं, उन्हें और कंक्रीट रूप देने के लिए फाइनली 1987 में एक प्रोटोकॉल तैयार किया गया जिसको नाम दिया गया मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। उसमें यह तय हुआ कि जो हार्मफुल क्लोरोफ्लोरोकार्बन गैस है और भी ऐसे जो ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंस हैं ओडीएस, हम उन्हें खत्म करेंगे और उसकी जगह पे हम इस्तेमाल करेंगे एचएफसी यानी कि हाइड्रोफ्लोरोकार्बन। अब देखिए हमने क्लोरोफ्लोरोकार्बन को खत्म कर दिया क्योंकि ये ओजोन गैस को डिप्लीट कर रहा था और उसकी जगह पे हमने हाइड्रोफ्लोरोकार्बन का इस्तेमाल शुरू किया। लेकिन उसके बाद जो हमारे सामने बड़ा चैलेंज आ गया that was global warming, और हाइड्रोफ्लोरोकार्बन ग्लोबल वार्मिंग कॉज करने वाला एक मेजर एजेंट बन गया। अब हमारे सामने एक चिंता और हो गई कि हमने सीएफसी को फेज आउट करके एचएफसी का इस्तेमाल शुरू किया, लेकिन अब एचएफसी ग्लोबल वार्मिंग कॉज कर रहा था, तो अब हमें इसे भी खत्म करना था। तो एचएफसी को खत्म करने के लिए हमने मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में 2016 में अमेंडमेंट किया किगाली में, तो इसे ही कहा गया किगाली एग्रीमेंट या Kigali amendment. Finally Kigali amendment in Montreal protocol. इसमें यह कहा गया कि इंडिया के बारे में स्पेसिफिकली कि 2047 तक इंडिया 80% हाइड्रोफ्लोरोकार्बन का जो एमिशन है उसे रिड्यूस करेगा, जिससे हमें ग्लोबल टेम्परेचर को 0.5 डिग्री कम करने में मदद मिलेगी।
इंडिया इसे धीमे धीमे करेगा। 2032 तक, 2032 के ऑनवर्ड्स हम 10% रिडक्शन करेंगे, 2037 तक हम 20% करेंगे, 2042 तक हम 30% कर लेंगे और फाइनली 2047 तक जो हमारा टारगेट है 80% मीट करने का, वो हम कर लेंगे। देखिए टारगेट यूएस के लिए, यूएस के लिए 1937 है और चाइना के लिए आई होप 1945 है। हाइड्रोफ्लोरोकार्बन की बात करें तो ये एंटायरली मैन मेड होता है। हमने सीएफसी को रिप्लेस करके एचएफसी का इस्तेमाल शुरू किया था ताकि हम ओजोन डिप्लीट होने से बचा सकें, लेकिन अब ये एक ऐसा सब्सटेंस बन गया जो ग्लोबल वार्मिंग कॉज कर रहा था। इसका इस्तेमाल मेनली हम रेफ्रिजरेटर, एयर कंडीशनिंग, कुछ सॉल्वेंट और फायर प्रोटेक्शन में करते हैं। HFC stratospheric ozone depleting substance को तो नुकसान नहीं पहुंचाता, लेकिन ये ग्लोबल वार्मिंग कॉज करता है। अब इसे खत्म करने की आवश्यकता है। एचएफसी जैसे कि हम बात कर रहे थे ओजोन लेयर को डिप्लीट नहीं करता। यहां पर देखिए 15 से 29 सालों तक ये बना रहता है, शॉर्ट लिव्ड क्लाइमेट पोल्यूटेंट है और ग्लोबल वार्मिंग कॉज करता है। हम इसे कैसे करेंगे? National strategy for phase down of hydrocarbon ये हम डेवलप करेंगे 2023 तक सभी स्टेक होल्डर्स के साथ बातचीत करके, और उसके बाद हम लेकर आएंगे ozone depleting substance regulation and control rules. In fact इसमें कुछ अमेंडमेंट करेंगे। मिड 2024 तक हमें डिसाइड कर लेंगे कि आखिर हम किगाली अमेंडमेंट को कैसे इंप्लीमेंट करने वाले हैं। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल आदि कास्केड फ्रॉक, फ्रॉक के बारे में है। रिसर्चर्स की एक टीम ने कास्केड फ्रॉक की एक नई स्पीसीज को खोजा है अरुणाचल प्रदेश में। इसे वहां पर जो इंडिजीनियस आदि ट्राइब है जो आसपास के हिल्स में रहती हैं, उन्हीं के नाम पर नाम दे दिया गया है। इनफैक्ट अरुणाचल प्रदेश में आदि हिल्स भी हैं। ये देखिए largest group of ranid frog जो है उनसे बिलोंग करता है। जो फैमिली रेनिडाई के फ्रॉक्स होते हैं उन्हें रेनिड फ्रॉक कहा जाता है। वर्तमान में इनकी 73 नोन स्पीसीज हैं जो north east, north India, Nepal, Bhutan, China में, इंडो चाइना रीजन में, मलाया पेनिनसुला में मिलती हैं। आगे हम बात करते हैं आदि ट्राइब के बारे में। आदि ट्राइब मोस्ट पॉपुलर ग्रुप है जो आपको अरुणाचल प्रदेश में मिलेगा। ऐसा माना जाता है कि 16वीं शताब्दी में ये सदर्न चाइना से आए थे। तिब्बतियों बर्मन लैंग्वेज का इस्तेमाल करते हैं। नदन जो रीजन है अरुणाचल प्रदेश का वहां पे रहते हैं। ईस्ट सियांग और लोअर दिबांग का जो रीजन है वहां पर आदि ट्राइब के लोग एक्सपर्ट होते हैं केन और बम्बू के आइटम्स बनाने में।
अगला आर्टिकल बात करता है कॉर्बेट टाइगर रिजर्व के बारे में। तो Corbett tiger reserve almost India का सबसे पुराना टाइगर, टाइगर रिजर्व है, जिसका पहले नाम क्या था? हिरन नेशनल पार्क था। तो यहाँ पर जो न्यू दिल्ली हाई कोर्ट है उन्होंने रिसेंटली जो नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी को ऐसा बोला है कि उनका जो उनके खिलाफ एक प्ली आई थी कि भाई जो टाइगर का ब्रीडिंग इलाका है इस टाइगर रिजर्व के अंतर्गत, जहाँ पे टाइगर्स ब्रीड करते हैं, मूव करते हैं, वहां पर काफी वॉल्स क्रिएट किए जा रहे हैं, ब्रिजेस बनाए जा रहे हैं, इससे टाइगर्स की मूवमेंट नहीं हो पाएगी, तो वो ठीक से ब्रीड नहीं कर पाएंगे, तो जनसंख्या नहीं बढ़ेगी। तो उसको उसमें जो प्रॉब्लम्स उसको देखने के लिए दोबारा हाई कोर्ट ने कहा है एनटीसीए को। तो खास बात कॉर्बेट टाइगर रिजर्व की बात आ रही है तो ये पहले किस नाम से था? हेली नेशनल पार्क के नाम से था। कब स्टैब्लिश हुआ? 1936 में। और यहाँ से कौन सी रिवर्स बहती है? तीन इंपॉर्टेंट रिवर्स यहाँ से जो बहती है वो है रामगंगा, कोसी और सोना नदी। तो याद रखिए ये कोसी अलग है, अगेन ये एक पेरेनियल रिवर है जो कोसी यहाँ से बहती है। रामगंगा नैनीताल से बहती है हमें पता ही है, और सोना नदी, तीन इंपॉर्टेंट नदियां हैं जो यहाँ बहती हैं इस नेशनल पार्क से होते हुए। और यहीं से प्रोजेक्ट टाइगर स्टार्ट हुआ था। 75% टोटल एरिया इस जो टाइगर रिजर्व का है या जो नेशनल पार्क का है वो साल फॉरेस्ट है। तो यहाँ पर आपको खास बात रॉयल बंगाल टाइगर भी देखने को मिलता है, एशियाटिक एलिफेंट भी और घड़ियाल्स भी। इसी रीजन के आसपास यानी उत्तराखंड में हम देखते हैं बहुत से नेशनल पार्क्स और रिजर्व एरियाज हैं, जैसे Nanda Devi national valley of flowers national park और Rajaji national park, Gangotri national park और गोविंद नेशनल पार्क। बाकी एक और जिस चीज़ की बात यहाँ की गई वो थी NTCA, national tiger conservation authority, जो कि अगेन एक स्टैचुरी बॉडी है जो कि ministry of environment forest and climate change के अंतर्गत काम करती है, जिसकी स्टैब्लिशमेंट कब हुई? 2005 में और अंडर वाइल्ड लाइफ एक्ट 1972। क्यों? क्योंकि भाई टाइगर कंजर्वेशन के लिए, प्रोटेक्शन के लिए और उनको ये जिम्मेदारी सौंपी गई कि जो भी वहाँ पे काम होते हैं उस रीजन में उनकी देखभाल करना ये टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी का ही काम होगा। इसके अलावा जो भी मैनेजमेंट है या सेंटर स्टेट रिलेशंस की बात है वो भी एनटीसीए ही देखता है टाइगर्स या टाइगर रिजर्व्स के बारे में। तो एक स्टैचुरी बॉडी है, ये हमें पता ही होना चाहिए।
जो नेक्स्ट आर्टिकल है वो फोरम फॉर डीकार्बोनाइजिंग ट्रांसपोर्ट के बारे में है। मतलब बिल्कुल स्पष्ट है कि जो हमारा ट्रांसपोर्ट सेक्टर है, व्हीकल्स वगैरह चलती हैं, उनसे कार्बन का एमिशन कम हो। इस संबंध में अभी हाल ही में नीति आयोग और वर्ल्ड रिसोर्स इंस्टीट्यूट जो उसकी इंडिया विंग है, उन्होंने ज्वाइंटली एक फोरम लॉन्च किया। उस फोरम को नाम दिया गया फोरम फॉर डीकार्बोनाइजिंग ट्रांसपोर्ट। ये पार्ट है NDC transport initiative for Asia यानी कि एनडीसी टिया का। ये फोरम क्या करेगा? It will be a kind of one stop platform जहां पर सभी स्टेक होल्डर्स आएंगे, बातचीत होगी कि हमें क्या रिजल्ट चाहिए, हम क्या चाहते हैं कि ट्रांसपोर्ट सेक्टर में हम एमिशन को कैसे रिड्यूस करें। तो प्लान वगैरह चार्ट आउट कर लेंगे, बातचीत हो जाएगी, आपस में जो भी स्टेक होल्डर्स हैं वो कोऑर्डिनेट करेंगे, स्ट्रेटजी बनाएंगे और बिजनेस मॉडल भी तैयार करेंगे ताकि हम इंडिया में इलेक्ट्रिक मोबिलिटी को प्रमोट कर सकें। इलेक्ट्रिक मोबिलिटी प्रमोट होगी तो डीकार्बोनाइजेशन अपने आप ही ट्रांसपोर्ट सेक्टर में आ जाएगा। फोरम की सिग्निफिकेंस ये होगी कि देखिए India third most CO2 emitting जो इंडिया में सेक्टर है दैट इज ट्रांसपोर्ट. इसमें भी जो रोड ट्रांसपोर्ट है वो 90% CO2 का एमिशन करता है। इंडियन गवर्नमेंट कई तरीके की पॉलिसीज लेकर आ रही है ताकि हम ट्रांसपोर्ट सेक्शन में या सेक्टर में डीकार्बोनाइजेशन कर सकें। यहां पर जो हमारा मेन फोकस है that is about electric mobility. आप समझ रहे होंगे कि इससे हो ही जाएगा।
यहां पर अगर हम कोऑर्डिनेटेड एफर्ट दिखाते हैं इस फोरम के माध्यम से, तो हम ऐसे सेक्टर में इन्वेस्टमेंट ला सकते हैं जो कार्बन के एमिशन को कम करेगा और ईवी इंडस्ट्री को बढ़ावा देगा, इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स की इंडस्ट्री को बढ़ावा देगा। एनडीसी टीआ की बात करें तो एक ज्वाइंट प्रोग्राम है सात ऑर्गेनाइजेशंस का, जिसमें चाइना, इंडिया और वियतनाम आपस में कॉम्प्रिहेंसिव अप्रोच में कोऑर्डिनेट करने की कोशिश करते हैं ट्रांसपोर्ट सेक्टर को डी कार्बोनाइज करने के लिए। इंटरनेशनल क्लाइमेट इनिशिएटिव यानी कि आई के आई, ये जर्मनी की ministry for environment and nature conservation जो है एंड न्यूक्लियर सेफ्टी, उसका हिस्सा है या उसके द्वारा सपोर्ट किया जाता है। नीति आयोग इंडिया में पार्टनरशिप करता है, मतलब इस इनिशिएटिव का इंप्लीमेंटिंग पार्टनर इंडिया में नीति आयोग है। बात कर लेते हैं वर्ल्ड रिसोर्स इंस्टीट्यूट यानी कि डब्ल्यू आर आई के बारे में। ये ग्लोबल नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है जहां पर गवर्नमेंट, बिजनेस, Civil Society एक साथ मिलकर आते हैं, लोगों के जीवन को बेहतर करने के लिए प्रयास किया जाता है। ये दुनिया के सात चैलेंजेस पर वर्क करते हैं। Those are food, forest, water, energy, climate, ocean और सिटीज। बारह सौ से ज्यादा इनके पास स्टाफ है, बारह देशों में इनके ऑफिसेस हैं। वो देश हैं Brazil, China, Colombia, Ethiopia, India, Indonesia, Kenya, Mexico, Netherlands, Turkey, United Kingdom और यूनाइटेड स्टेट्स।
अब एक नई तरह की फ्रॉग स्पीसीज मिली है वेस्टर्न घाट्स में, जो कि है मिनरवरिया पंटाली। तो मिनरवरिया पंटाली स्पेसिफिकली इसलिए इंपॉर्टेंट है कि ये मिनरवरिया जो फ्रॉग्स होते हैं उसमें सबसे छोटी स्पीसीज है। कहाँ मिली है? तो वेस्टर्न घाट से मिली है, तमिलनाडु केरला के रीजन में। और ये मिनरवरिया फ्रॉग स्पीसीज की एक प्रजाति है, उसका सबसे छोटा वेरिएंट है।
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल डीपोर बील के बारे में है। Environment मिनिस्ट्री ने भी हाल ही में डीपोर बील वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को, जो कि आसाम में सिचुएटेड है, एक इको सेंसिटिव जोन डिक्लेयर कर दिया है। पहले समझेंगे डीपोर बील के बारे में और फिर समझेंगे इको सेंसिटिव जोन के बारे में। देखिए, डीपोर बील एक पेरिनियल फ्रेश वाटर लेक है। ये दस किलोमीटर साउथ वेस्ट में मिलेगा आपको आसाम की गुवाहाटी से। दो हज़ार दो में इसे रामसार साइट भी डिक्लेयर किया गया था और ये आसाम की एकमात्र रामसार साइट है। ये एक इंपॉर्टेंट बर्ड सेंचुरी भी है जहां पर आपको कई सारी बर्ड की माइग्रेटरी स्पीसीज मिल जाएंगी। डीपोर बिल में कई सारे एक्वेटिक फ्लोरा और एवियन फौना आपको मिलेगा, एक सौ पचास स्पीसीज बर्ड्स की मिल जाएंगी और कई सारी क्रिटिकली इंडेंजर्ड, इंडेंजर्ड और वल्नरेबल स्पीसीज भी मिलेंगी। यहाँ पर एलिफेंट्स अक्सर आते जाते रहते हैं रानी और गरभंगा जो रिजर्व फॉरेस्ट है वहां से, और ये एलिफेंट जो हैबिटेट है उसका एक इंटीग्रल पार्ट भी है। That was all about Deepor Beel. अब बात करते हैं इको सेंसिटिव जोन के बारे में। इको सेंसिटिव जोन के बारे में बहुत सारी बातें हो सकती हैं, लेकिन आप दो बातें बड़े ध्यान से अपने दिमाग में बिठाइएगा। पॉइंट नंबर वन, कई सारे प्रोटेक्टेड एरियाज होते हैं, ठीक है, नेशनल पार्क हो सकता है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हो सकती है। अब ये तो प्रोटेक्टेड एरिया हो गया ना, लेकिन इसके आसपास का जो एरिया होता है, रीजन होता है, वो भी काफी सेंसिटिव होता है इकोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से। तो ये जो कोई प्रोटेक्टेड एरिया है, वो नेशनल पार्क हो या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हो, उसके आसपास का जो सेंसिटिव रीजन होता है इकोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से, उसे इको सेंसिटिव जोन डिक्लेयर कर दिया जाता है। समझ में आ गया? मतलब प्रोटेक्टेड एरियाज, नेशनल पार्क या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के आसपास का एरिया इको सेंसिटिव जोन होता है। इसे डिक्लेयर किया जाता है Environment प्रोटेक्शन एक्ट ऑफ 1986 के तहत। ये दोनों पॉइंट्स बड़े ध्यान से दिमाग में रखिएगा, ठीक है। ये इशू होता है या इसे प्रोटेक्ट किया जाता है Environment प्रोटेक्शन एक्ट ऑफ 1986 के तहत। देखिए, ई एस जेड के पीछे का प्रावधान यही है कि जो निगेटिव इंपैक्ट है, जो फ्रेजाइल इकोसिस्टम होता है प्रोटेक्टेड एरियाज के आसपास, हम उसे रोक सकें। इको सेंसिटिव जोन में हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट्स नहीं लगाए जा सकते, ईंट के भट्टे नहीं लगाए जा सकते, फायरवुड यूज नहीं हो सकता कमर्शियल पर्पज से, मतलब घरों में कोई लकड़ी जला के खाना बना रहा है तो चलेगा, लेकिन कोई कमर्शियल पर्पज से यूज नहीं हो सकता। अनट्रीटेड एफ्लुएंट, जो गंदा पानी है वो डिस्चार्ज नहीं कर सकते नेचुरल वाटर बॉडीज में। तो कई सारी चीजें यहाँ पर बार कर दी जाती हैं, रोक दिया जाता है।
तो आज के इस सेशन में बस इतना ही। Thank you very much.